हेलो एवरीवन, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ थ्री टू फोर jobs के बारे में, ठीक है। थ्री टू फोर jobs के बारे में I am going to tell you in this video, जहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको salary में हाइक देखने को मिलती है, ठीक है। अगर आप उस जॉब प्रोफाइल में आते हैं, अगर आप फ्रेशर हैं या फिर एक्सपीरियंस्ड हैं, तो आपको अगर आ, मतलब जैसे salary में इंक्रीमेंट चाहिए तो आपको बहुत ही अच्छा salary में इंक्रीमेंट, बहुत ही अच्छी salary आपको इन प्रोफाइल्स में मिल जाएगी। तो ये जो वीडियो है आप एंड तक देखिएगा ताकि कोई भी पार्ट आपसे मिस ना हो और आपको अपने करियर के लिए एक अच्छी गाइडेंस मिल सके, ठीक। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले नंबर पे जो मैं फील्ड को रखना चाहूँगा जहाँ पर आपको salary की हाइक सबसे ज़्यादा मिलती है, सबसे अच्छी salary होती है, वो आपको वैसे भी आइडिया होगा, वो है आईटी फील्ड, ठीक है। आईटी फील्ड होती है, आईटी फील्ड में भी अलग अलग पोजीशंस होती हैं, ठीक। तो जो सबसे मतलब बेसिक लेवल होता है वो सर्विस डेस्क होते हैं, ठीक है, सर्विस डेस्क ऑफिसर होते हैं। तो उसके लिए क्या होती है, कोई भी बीटेक, बीसीए ये सब कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती, आप एज अ फ्रेशर ज्वाइन कर सकते हैं। आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। कम्युनिकेशन स्किल्स अगर आपकी अच्छी हैं तो उसके बेसिस पे आपको वो सब ट्रेनिंग देंगे और फिर आप ज्वाइन कर सकते हैं। स्टार्टिंग salary आपको मिल जाएगी मतलब उसमें twenty five to thirty thousand, ठीक है, ये स्टार्टिंग salary है। लेकिन अगर आपका का सिक्स मंथ्स का एक्सपीरियंस हो जाता है, वन ईयर का एक्सपीरियंस हो जाता है, तो आपको फोर्टी थाउजेंड या फोर्टी फाइव थाउजेंड मिलने लगेंगे। तो आप देख सकते हैं कि मतलब एक साल या फिर डेढ़ साल के ही मतलब अंडर में आपको मतलब forty to forty five thousand salary per month आपको मिलने लग जाएगी, अगर आपने कोई आ, मतलब कोई जैसे बड़ी डिग्री नहीं भी कर रखी है तो भी, ठीक। मैंने आपको बताया सिंपली ग्रेजुएशन होनी चाहिए, आपकी इंग्लिश पे कमांड अच्छी होनी चाहिए। तो ये तो रही आईटी की बात, ठीक है। आईटी में और भी अदर फील्ड है, जैसे जिन्होंने बीटेक की होती है या फिर आईआईटी कर रखी है, तो उनकी तो मतलब फिर अलग बात होती है, उनकी salary डेफिनेटली ज़्यादा ही रहेगी। तो मैं बेसिक लेवल पे बात कर रहा हूँ, ठीक है। सिर्फ आपने अगर ग्रेजुएशन ही कर रखी है तो कौन सी मतलब ऐसी jobs हैं जिसमें आपको हाइक ज़्यादा मिल रही है, तो ये मैंने आपको एक आईटी बता दी। उसके बाद में हम आते हैं नंबर सेकंड पोजीशन पे, ठीक। नंबर सेकंड पोजीशन यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा यूएस medical billing के बारे में, ठीक है। यूएस medical billing एक पोजीशन होती है, ये भी इसमें क्या होता है, अकाउंट रिसीवेबल की पोजीशंस होती हैं, क्लेम एसोसिएट की पोजीशन होती है, अलग-अलग पोजीशन यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। अब इनका काम क्या होता है कि जैसे जैसे यूएसए हो गया, ठीक है, यूएसए में लोग क्या करते हैं, सबके इंश्योरेंस होते हैं। जैसे यहाँ पर मेडिकल इंश्योरेंस हर एक सिटीजन के लिए कंपलसरी नहीं है, लेकिन वहाँ पर कंपलसरी होता है। तो वो इंश्योर्ड रहते हैं, गवर्नमेंट जो होती है उन्हें मेडिकल इंश्योरेंस देती है, वो जाएंगे अगर बीमार होते हैं किसी भी हॉस्पिटल में जाके अपना ट्रीटमेंट करवा लेंगे। उसके बाद में जो अमाउंट होता है जो कि वो उसको गवर्नमेंट पे करती है हॉस्पिटल को, कंपनी को, तो उसके लिए उस अकाउंट को क्लियर करना होता है, कुछ डॉक्यूमेंट्स लगाने होते हैं, कुछ इन्फॉर्मेशन अटैच करके उस अकाउंट को क्लोज करना होता है, फिर उसके बाद में जो फंडिंग होती है वो गवर्नमेंट से आ जाती है। तो ये जो वर्क होता है, ये जो क्लेम सेटलमेंट का, ठीक है, या अकाउंट क्लोज करने का, इसको medical billing कहते हैं। तो इस medical billing में आपकी जो स्टार्टिंग salary होती है, मान लीजिए आप फ्रेशर हैं तो स्टार्टिंग salary तो काफ़ी कम होती है, ठीक। इंग्लिश आपकी थोड़ी अच्छी है तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। स्टार्टिंग salary आपको fifteen thousand to eighteen thousand मिलेगी। लेकिन अभी आपको लग रहा होगा ये salary तो बहुत कम है, लेकिन आप देखिए अगर आपने पंद्रह हज़ार से अट्ठारह हज़ार के बीच में इसको ज्वाइन कर लिया, एक साल का अगर आपको एक्सपीरियंस हो जाता तो सीधा salary आपकी डबल हो जाएगी, ठीक है। इसमें जो salary होती है वो डायरेक्ट डबल हो जाती है वन ईयर के अंडर में। तो अगर मान लीजिए पंद्रह से स्टार्ट किया, आपकी डायरेक्ट थर्टी थाउजेंड salary हो जाएगी, ठीक। और ये मैं आपको बता रहा हूँ, ऐसे मैंने मतलब कई मेरे जानने में भी हैं जो कि इस लाइन में हैं, इसलिए मैं आपको जो एक जेन्युइन चीज़ आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। फिर मैं एक थर्ड नंबर पे आपको बताना चाहूँगा Visa लाइन के बारे में। अब Visa में क्या होता है, Visa लाइन भी एक बहुत ही अच्छी लाइन है। इसमें क्या अपॉर्चुनिटीज़ होंगी, जैसे कि अगर आपने Visa सीख लिया, ओवरसीज़ जो एजुकेशन होती है, ओवरसीज़ स्टडीज़, यानी जो लोग अब्रॉड में स्टडी करने जाते हैं, जो स्टूडेंट अब्रॉड में स्टडी करने जाते हैं, तो उनको कॉलेज के बारे में बताना, ठीक है, उनके Visa में हेल्प करना, Visa प्रोसेसिंग में पूरी तरीके से हेल्प करना, पूरे एडमिशन प्रोसेस में हेल्प करना। तो ऐसी कई सारे आ, मतलब आ, वो हैं कंसल्टेंसीज जो कि इसमें वर्क करती हैं। तो यहाँ पर जो अगर आप फ्रेशर हैं तो यहाँ पर आपको जो salary मिल जाएगी वो twenty two twenty two thousand की salary यहाँ पर मिल जाती है आपको पर मंथ। और उसके बाद में अगर आपका जैसे एक्सपीरियंस हो गया, वन ईयर आपने काम किया, तो आप क्या कर सकते हैं, देखिए मैं तो रिकमेंड करूँगा आप जब भी आ, किसी कंपनी को चेंज करते हैं तो वो आप डेढ़ साल पे कीजिए, क्योंकि वन ईयर का आपकी हाइक मिलेगी तो उस कंपनी में आपको हाइक मिल जाएगी। मान लीजिए ट्वेंटी थ्री थाउजेंड थी या ट्वेंटी फोर थाउजेंड आपकी फ्रेशर salary थी, फिर उसके बाद में आपकी हाइक हुई और आपकी salary फाइव थाउजेंड बढ़ गई तो ट्वेंटी एट थाउजेंड। आप सिक्स मंथ्स और वर्क कर लीजिए, उसके बाद में कंपनी को चेंज करेंगे तो सीधा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से आपकी थर्टी फाइव थाउजेंड या फिर फोर्टी थाउजेंड salary हो जाएगी। मतलब क्योंकि बहुत सारी कंसल्टेंसी है बहुत अच्छी अच्छी salary ऑफर करती हैं, ठीक है, थर्टी फाइव फोर्टी थाउजेंड से भी अब अब वो सब आपको ऑफर कर देंगी। मतलब कंडीशन यही होनी चाहिए कि आपको अपने प्रोसेस की नॉलेज अच्छी होनी चाहिए, उस डेढ़ साल में आपको अच्छी खासी नॉलेज होनी चाहिए, मतलब जो भी आप वर्क करते हैं, मतलब एकदम ज़्यादा भी नहीं कि अपने वर्क से ज़्यादा, मतलब अगर आपने अपने वर्क को अच्छे से सीखा, इंटरव्यू अगर आप अच्छे से देते हैं तो आपकी salary इसमें डेफिनेटली बहुत ही अच्छा हाइक आपको देखने को मिलेगा।
और उसके बाद में अगर हम Visa के बाद में बात करें तो एक है usrecruitment, ठीक है। usrecruitment भी बहुत ही अच्छी लाइन है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसमें जो मैंने हाइक देखा है, जो मेरे फ्रेंड करते हैं, तो बहुत ही अच्छा इंसेंटिव भी रहता है, हाइक भी रहता है। ये जो जॉब होती है मोस्टली नाइट शिफ्ट होती है, ठीक है। यूएस जो रिक्रूटमेंट होता है, क्योंकि यूएस की जो भी प्रोसेस होता है वो टाइमिंग हमारी नाइट होती है। जब यहाँ पर डे होगी वहाँ नाइट होगी, जब वहाँ नाइट होगी यहाँ डे होता है, तो हम उनके अकॉर्डिंग काम करते हैं usrecruitment में। तो ये नाइट शिफ्ट हो जाती है। नाइट शिफ्ट में क्या रहता है, अब आपको वन टाइम मील मिलेगा, कैब फैसिलिटी भी मिलती है। कुछ कंपनीज होती है जो कैब फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं भी करती हैं। तो लेकिन अगर हम salary पार्ट की बात करें तो अगर आप एज अ फ्रेशर ज्वाइन करते हैं, इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए, ठीक है, इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होनी चाहिए, ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए। एज अ फ्रेशर आप ज्वाइन करते हैं तो eighteen thousand to twenty thousand आपकी salary होती है। लेकिन अगर आपने सिर्फ सिक्स मंथ्स का एक्सपीरियंस ले लिया है तो आपकी जो salary है वो ट्वेंटी एट थाउजेंड या फिर थर्टी थाउजेंड हो जाएगी विद इन सिक्स मंथ्स सिर्फ, ठीक। फिर आपने सिक्स मंथ्स करेंगे, अगर आप सिक्स मंथ्स और भी कहीं कर लेते हैं और वन ईयर हो जाता, फिर आप, आपको दोबारा से हाइक मिल जाएगा और उसी ट्वेंटी एट या ट्वेंटी नाइन थाउजेंड से आप डायरेक्ट जंप लगा सकते हैं फोर्टी थाउजेंड पे। तो आप देख सकते हैं कि वन ईयर के अंदर, मतलब अगर ओवरऑल कंपेयर करें तो वन ईयर के अंदर आपको forty thousand to forty five thousand salary हो जा रही है। कहाँ से? ट्वेंटी थाउजेंड से। तो आप देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट से भी ज़्यादा आपको इस लाइन में हाइक मिल रही है। नाइट शिफ्ट होती है, बहुत ही मतलब अच्छी जॉब रहती है, वर्क एनवायरनमेंट भी अच्छा मिलेगा, it is depending upon the company, ठीक है। तो ये जो चार जॉब है इसमें मैंने आपको बताया कि जो salary Hike अगर आप करवाना चाहते हैं, मतलब अच्छी कंपनी अच्छा करियर बनाना चाहते हैं, तो इस फील्ड को आप ज्वाइन करें and definitely you will see the result. So I have mean done from my side and I hope कि ये जो वीडियो है ये काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगी आपके लिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर भी ज़रूर करें ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलती रहे। अगर आपको कोई डाउट है तो आप, अ, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। So thank you very much and have a wonderful day.